हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे b.ed 2nd ईयर के जो आपकी बुक है असेसमेंट फॉर लर्निंग, उसकी फर्स्ट यूनिट यानी असेसमेंट एंड इवैल्यूएशन। तो बेसिकली इस वीडियो के अंदर हम असेसमेंट और इवैल्यूएशन में क्या डिफरेंस है, ये क्या होते हैं, इनको हम अपने लर्निंग में किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, इनके क्या बेसिक एप्लीकेशंस हैं और हमारे टाइप ऑफ इवैल्यूएशन यानी टाइप ऑफ असेसमेंट कह लो या इवैल्यूएशन, तो वो क्या क्या है, हमारे असेसमेंट के प्रकार क्या क्या है, ये सब टॉपिक्स हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं कि जो हमारा असेसमेंट और इवैल्यूएशन है वो एक्चुअल में है क्या। देखो, अगर मैं b.ed एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कहूँ तो ये इम्पोर्टेंट है, साथ ही साथ आप टेट एग्जाम्स देते हो उनके लिए भी ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं स्टार्ट लेकिन b.ed के पॉइंट ऑफ व्यू से ही करूँगी। आपके पास क्वेश्चन आता है, what do you mean by evaluation and assessment and what is the relationship between them. मतलब आपको इन दोनों का मतलब बनाना है और बताना है और इन दोनों के बीच में जो कनेक्शन है वो बताना है कि क्या इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप है। तो इवैल्यूएशन की देखो जब मैं बात करती हूँ तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी हम टीचिंग में कोई भी चीज़ करते हैं या कोई लेसन प्लान बनाते हैं या हम कोई पढ़ाने जा रहे हैं तो हमारा ना एक ऑब्जेक्टिव होता है। अब वो ऑब्जेक्टिव हमारा कितना पूरा हुआ उसको जांचना इवैल्यूएशन कहलाता है। पूरा जो प्रोसेस है कंप्लीट वो कितना हमारे ऑब्जेक्टिव्स को पूरा कर पाया, बिल्कुल एक ये फाइनल हमें रिजल्ट देता है हमारा इवैल्यूएशन। मतलब जैसे आपने एक बच्चा है, उसका बिल्कुल एक साल के एंड में, क्लास में एक साल के एंड में उसका एग्ज़ाम का रिजल्ट आता है और फिर उसको क्या किया जाता है, अगली क्लास के अंदर भेज दिया जाता है, ठीक है, you are promoted to next class. लेकिन वो किस बेसिस पर प्रमोट किया गया, वो उसके रिजल्ट के बेसिस पर प्रमोट किया and that type of result is called evaluation. लेकिन अगर मैं बात करूँ असेसमेंट की, असेसमेंट क्या होता है, जहाँ पर लर्निंग पॉसिबल है, मतलब जो छोटे-छोटे टेस्ट अगर आप पूरे साल के दौरान लेते रहते हो उसमें क्या है, आप इम्प्रूव कर सकते हो, इम्प्रूव करने का स्कोप है। लेकिन यहाँ इम्प्रूव करने का स्कोप नहीं है, यहाँ पर आपको सीधा रिजल्ट मिल चुका है, अब बस खत्म कहानी, अब आप नेक्स्ट क्लास में आ गए हो।
बट असेसमेंट क्या रखती है? एक स्कोप रखती है किसका? इम्प्रूवमेंट का। अब इम्प्रूवमेंट का स्कोप कैसे रखते हैं? आपने पूरे साल के दौरान देखे होंगे कुछ ना कुछ छोटे छोटे टेस्ट चलते रहते हैं, ऑब्जर्व भी करती रहती हैं टीचर्स, तो उससे हमें पता चलता है कि बच्चा कितनी चीज़ों को सीख पाया है। और जब हमें ये पता चलता है कि बच्चा कितनी चीज़ों को सीख पाया है, तो जो चीज़ें वो नहीं सीख पाया उसके लिए हम वर्क ऑन कर पाते हैं। वर्क कर पाते हैं यानी हम रेमेडी टीचिंग्स यूज़ करते हैं, रेमेडियल स्ट्रेटजीज यूज़ करते हैं। और जब हम ये सब चीज़ों की बात कर रहे हैं, इसका मतलब हम अपनी लर्निंग को इम्प्रूव कर रहे हैं, बेटर कर पा रहे हैं, और ये काम असेसमेंट में होता है। तो असेसमेंट इन गोइंग प्रोसेस है जो हमारा चलता ही रहेगा। इवैल्यूएशन भी कॉन्टिन्यूस है, कोई बड़ी बात नहीं है, ये कहना गलत भी नहीं होगा, बट इवैल्यूएशन क्या है? अल्टीमेट रिजल्ट है। क्या है? It's a final result. Evaluation हमारा फाइनल रिजल्ट होता है, लेकिन असेसमेंट हमारा पूरे उसके दौरान जितनी भी चीज़ें कंडक्ट हो रही हैं वो होता है। अब डिफरेंट डिफरेंट डेफिनेशंस दी हैं डिफरेंट डिफरेंट साइकोलॉजिस्ट ने इवैल्यूएशन की। तो मैं सबसे पहली डेफिनेशन कहती हूँ इंडियन एजुकेशन कमीशन की। इंडियन एजुकेशन कमीशन हमारे इवैल्यूएशन के बारे में क्या कहती है कि ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है और ये पूरे सिस्टम का एक इंटीग्रल हिस्सा है। अगर एजुकेशन सिस्टम के अंदर इवैल्यूएशन नहीं होगा तो क्या होगा? हमारा एजुकेशन सिस्टम कंप्लीट नहीं कहलाएगा। ठीक है? तो ये हमारा इंटीग्रल पार्ट है पूरे किसका? एजुकेशन सिस्टम का और ऑब्जेक्टिव्स पता लगाने में हेल्प करता है कि कितने हमारे ऑब्जेक्टिव्स फुलफिल हुए हैं। क्योंकि साल के एंड में जब बच्चे का रिजल्ट हाथ में आता है तो बच्चे का, बच्चे के बारे में भी पता चलता है पेरेंट्स को और पेरेंट्स को टीचर के बारे में भी पता चलता है कि उसने कितना पढ़ाया था। उसके बाद डेंडेनकर की बात करूँ तो उनके अकॉर्डिंग इवैल्यूएशन एक सिस्टमैटिक प्रोसेस होता है, जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि हमारे एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव कितनी हद तक पूरे किए जा रहे हैं। किसके अकॉर्डिंग? डेंडेनकर के अकॉर्डिंग। वो क्या कहते हैं कि हमारे एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव कहाँ तक पूरे किए जा रहे हैं, उस प्रोसेस को, उसे जांचने को हम क्या कहते हैं? इवैल्यूएशन कहते हैं। फिर गुड्स के अकॉर्डिंग इवैल्यूएशन एक प्रोसेस है जिससे हम ये जज कर सकते हैं किसी भी चीज़ की अमाउंट, कितना अमाउंट काम का कितनी चीज़ें हुई हैं, अमाउंट कितना हुआ है, ठीक है। अमाउंट मतलब होता है मात्रा, तो कितनी मात्रा में हमारा वो काम पूरा हुआ है। इसी तरह क्वेलिन एंड हैना क्या कहते हैं, इवैल्यूएशन एक प्रोसेस है इंफॉर्मेशन को गैदर करने का, उसको इंटरप्रेट करने का। अब सिर्फ मार्क्स के बेसिस पर तो हम नहीं बता सकते, हम ओवरऑल ही बताएंगे ना। तो सारी इंफॉर्मेशन, सबूत, सब कुछ गैदर करके, एविडेंस को गैदर करके जो हम अल्टीमेट एक रिजल्ट बनाते हैं, that is called evaluation.
अब इवैल्यूएशन का पर्पस क्या है, इसके फ़ंक्शन क्या है, क्यों आखिर ये ज़रूरी है? स्टेट अप्रेस करना। अब देखो फाइनल रिज़ल्ट आता है तो हम क्या करते हैं, बच्चा फ़र्स्ट आया, बच्चा सेकंड आया, हम उसे प्रेस करते हैं। तो सबसे पहला जो इसका पर्पस है वो क्या है, अप्रेस करना। सिर्फ़ बच्चे को ही नहीं, टीचर को भी। एंड में आके टीचर को भी लड्डू मिठाइयाँ खिलाई जाती हैं। तो appraise student as well as teacher, दोनों को ही अप्रेस क्यों कर पाएँगे हम, कब कर पाएँगे? जब हमारा वैल्यूएशन होगा। वरना तो चल रहा है, पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, कुछ नहीं पता कितना पढ़ा, क्या हुआ, कौन सी क्लास में है, नथिंग is there अगर इवैल्यूएशन ही नहीं है। ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट को एक डिग्री देना। अब भाई एक क्लास हो जाती है तो उसको एक डिग्री मिल गई ना, that you have crossed your class tenth, you have crossed your class eleventh, twelfth. अब भाई आप बीएससी कर चुके हो, अब आप एमएससी कर चुके हो, अब आपकी b.ed कंप्लीट हो गई है। अब b.ed आप दोगे पेपर और आपके कंप्लीट होने के बाद आपको एक डिग्री मिलेगी b.ed की। तो वो डिग्री कब मिली? जब आपका इवैल्यूएशन हुआ, राइट। तो बच्चे को उसकी डिग्री प्रोवाइड करना, ठीक है, वो काम भी किसका है? इवैल्यूएशन का। स्टूडेंट के बिहेवियर में जो चेंज आते हैं उसको इवैल्यूएट करना, वो भी हमारे इवैल्यूएशन का ही काम है। उसके बिहेवियर के बारे में बताना, उसकी फ्यूचर एकेडमिक के बारे में प्रिडिक्ट कर पाना। बच्चे की परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग हम प्रिडिक्ट कर पाते हैं ये बच्चा इस चीज़ को अच्छा कर सकता है, ये उस चीज़ को। आपने देखा होगा कि टेंथ के बाद जब हम स्ट्रीम चूज़ करते हैं तो हम टेंथ के रिजल्ट के बेसिस पर क्यों फोकस करते हैं? क्योंकि वहाँ से हम बच्चे की क्या परफॉर्म प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं, उसकी फ्यूचर की एबिलिटीज़ को प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं, टीचर की एफिशिएंसी को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं अपने स्टूडेंट्स की एबिलिटीज़ को, ठीक है। ये भी हमारा एक पर्पस हो गया इवैल्यूएशन का। तो हम यहाँ पर बच्चों के अंदर की कैपेबिलिटीज़ को बाहर लेकर आते हैं और उन एरियाज़ को देखते हैं जहाँ पर बच्चा वीक रहा। यहीं पर मैं असेसमेंट की बात करूँ तो असेसमेंट हमें क्या करती है, स्टूडेंट के प्रोग्रेस की डिटेल देती है। असेसमेंट मैंने आपको कहा था कि ये एक ओ मतलब हर छोटे छोटे टाइम पर जो हमारे प्रोसेस होते रहते हैं, that is called assessment. Future achievement predict करने में हेल्प करती है। यहाँ पर हम रेमेडियल टीचिंग्स कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हमें लगता है ना कि हमारा बच्चा नहीं सीख पा रहा कुछ, तो हम उसके लिए रेमेडीज स्ट्रेटेजीज को यूज़ करेंगे, हम अपने टीचिंग मेथड को चेंज करेंगे ताकि जो हम बच्चे को समझाना चाह रहे हैं वो बच्चा अच्छे से समझ पाए। तो ये बेसिक हमारे इवैल्यूएशन और असेसमेंट के ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो असेसमेंट क्या है? हमारे इवैल्यूएशन का पूरा हमारा एक इवैल्यूएशन है और असेसमेंट हमारा इवैल्यूएशन का एक हिस्सा है। असेस करना इवैल्यूएशन के अंदर आता है। उसके बाद इसकी ज़रूरत इसीलिए है ताकि हम ऑब्जेक्टिव्स को अपने क्लियर कर पाएँ। एडमिशन का बेसिस भी इवैल्यूएशन से ही होता है भाई। अब अगले स्कूल में जाना है तो अब इवैल्यूएट ही नहीं हुआ वो पिछले स्कूल में तो क्या उसे अगले स्कूल में एडमिशन मिलेगा? नहीं मिलेगा, क्योंकि इवैल्यूएशन के बेसिस पर हम उसे नेक्स्ट उसमें एडमिशन देते हैं, प्रमोट करते हैं। ये सब काम हमारा किसका है? इवैल्यूएशन का। जबकि असेसमेंट में हम उसको छोटी छोटी बातों पर देखते हैं और उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। तो असेसमेंट के अंदर लर्निंग होती है, लेकिन इवैल्यूएशन आकर हमें सीधा रिजल्ट थमा देता है, भाई ये है आपका बच्चा सामने है आपके। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि हमारे जो इवैल्यूएशन है वो कितने तरह के होते हैं। जब सबसे पहले मैं बात करूंगी किसका, फॉर्मेटिव और सम्मेटिव इवैल्यूएशन का। फॉर्मेटिव और सम्मेटिव इवैल्यूएशन के बारे में आपने सुना होगा कि क्या होता है। फॉर्मेटिव मीन्स जो पूरे साल के दौरान होते रहते हैं और सम्मेटिव जो साल के एंड में होते हैं। तो फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन अगर मैं आपको C B S E C C pattern के अकॉर्डिंग बताऊं तो पहले सबसे पहले दो फॉर्मेटिव होते हैं, फॉर्मेटिव वन, फॉर्मेटिव टू, फिर एक एस ए होते हैं, एस ए वन, फिर उसके बाद थर्ड फॉर्मेटिव, फोर्थ फॉर्मेटिव और फिर आपके एस ए टू। अब आपने ये देखा इसमें आपका थोड़ा थोड़ा सिलेबस आ रहा है, यहाँ पे आपका कंप्लीट सिलेबस आ गया, फिर यहाँ थोड़ा थोड़ा आ रहा है, यहाँ पे कंप्लीट सिलेबस आ गया। यहाँ पे हम अभी हमारे पास स्कोप है इम्प्रूवमेंट का एफ फेज में, लेकिन सम्मेटिव आते ही स्कोप जो है वो ख़त्म हो गया क्योंकि अब फाइनल रिजल्ट आ गया। एफ एज हो रहे हैं मतलब हमारा स्कोप है इम्प्रूवमेंट का। तो फॉर्मेटिव एवोल्यूशन यही था जो हमें ये मॉनिटर करने में हेल्प करता है कि जो हम इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं बच्चों को वो किस हद तक समझ में आ रहे हैं उनको। और फिर हम अपने लर्निंग के वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं, किससे, फीडबैक की हेल्प से। स्टूडेंट फीडबैक दे सकते हैं, एक टीचर दूसरे टीचर को फीडबैक दे सकती है। और इसके जनरल प्रिंसिपल क्या है, इसमें सभी सिग्निफिकेंट एलिमेंट्स होने चाहिए यूनिट के, क्योंकि मैं यूनिट वाइज टेस्ट ले रही हूँ। ये एक तरह से यूनिट टेस्ट है, जो पहले हमारा यूनिट टेस्ट के नाम से जाना जाता था वो फॉर्मेटिव के नाम से चेंज हो गया। तो यूनिट का पूरी चीज़ें कवर करें। उसके बाद स्टूडेंट्स फीडबैक प्रोवाइड करेंगे तो उससे क्या होगा, रीइंफोर्समेंट हो पाएगी, यानी हम बच्चों को लर्निंग इम्प्रूव करने में हेल्प कर पाएंगे। ठीक है, इसके जनरल प्रिंसिपल यही है कि इसके अंदर सारे आइटम्स होने चाहिए, टेस्ट आइटम लोअर लेवल से हायर लेवल तक जाने चाहिए। टेस्ट हमेशा इस तरह का बनना चाहिए कि उसके अंदर हर तरह के क्वेश्चन हो। उसके बाद जो रेमेडियल इंस्ट्रक्शन हम यूज़ करते हैं, वो टेक्स्ट बुक की फॉर्म में हो सकती है, वर्कबुक की फॉर्म में हो सकती है या एक प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन की फॉर्म में हो सकती है, जो रेमेडियल टीचिंग हम यूज़ करते हैं। अब मैं यूजेस की बात करूँ फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन के, तो इसके यूज़ क्या है? इसमें सब्जेक्ट मैटर, जैसे अब हम धीरे धीरे किसी सब्जेक्ट को याद करा रहे हैं, हमने दो यूनिट कवर करा दी, अब वो दो यूनिट कितनी पक्की हुई बच्चों के लिए, वो हम किसकी हेल्प से चेक कर सकते हैं? फॉर्मेटिव की हेल्प के चेक कर सकते हैं। तो बच्चे को उस यूनिट की कंप्लीट नॉलेज आ पाएगी, यानी सब्जेक्ट मैटर लर्न करने में हेल्प कर रहे हैं। मास्टरी इन लर्निंग, अब मास्टरी कैसे मिलेगी लर्निंग में? अब अगर फॉर्मेटिव में उसके कम मार्क्स आते हैं तो हमें पता चल गया ना कि हमारा जो टीचिंग मेथड है वो कहीं ना कहीं गलत है, या बच्चा जो सीख रहा है वो कहीं ना कहीं गलत है, तो हम अकॉर्डिंगली चेंजेस लाकर उनकी लर्निंग को इम्प्रूव कर सकते हैं और मास्टर बना सकते हैं उन्हें लर्निंग में। जो हम गोल चाहते हैं लाना, गोल मतलब जितने हमारे एम है, मकसद है जो हमारा, हम उसको पूरा कर पाएँगे। फिर हमारे पास एक सीक्वेंस होगा लर्न करने का। सीक्वेंस मतलब एक पैटर्न जिसे हम फॉलो करेंगे कि पहले हमें इसको करना है, पहले फिर इसको, फिर इसको, एक सीक्वेंस है हमारे पास किसी भी चीज़ को करने का, ठीक है। फिर डायग्नोस्टिक वैल्यू, डायग्नोस्टिक का मतलब यही होता है कि कमी को पहचानना और उसके ऊपर काम करना। अब ये तो हम फॉर्मेटिव में ही कर पाएँगे ना, समेटिव में किस तरह कर पाएँगे? समेटिव तो एक तरह से एंड प्रोडक्ट हो गया, फॉर्मेटिव में ही हम इम्प्रूवमेंट के लिए काम कर पाते हैं, कर सकते हैं, लेकिन समेटिव के लिए हम नहीं कर सकते। क्लियर? अब हम आगे बढ़ते हैं। एरर लोकेट करने में भी हेल्प करता है हमारा फॉर्मेटिव। अब मैं समेटिव इवैल्यूएशन की बात करूं तो ये वो टेक्निक है जो एंड में होती है, पेपर के एंड में, मतलब एक इसको वैसे हमने दो पार्ट्स में एस ए वन और एस ए टू में डिवाइड करके ये कहा है कि हमने अपने सिलेबस को ही दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, एक फर्स्ट टर्म पार्ट, एक सेकंड टर्म पार्ट। अब देखो यहाँ पे मेरे एफ ए वन हुए थे, यहाँ पे मेरे एफ ए टू हुए थे और फिर मेरा एस ए वन हो गया। अब जहाँ मेरा एस ए वन हो गया वहाँ मेरा फर्स्ट टर्म का सिलेबस तो कंप्लीट ना, मैं कुछ और आगे नहीं कर पाई, रेमेडियल टीचिंग भी नहीं यूज़ कर पाई, लेकिन एफ एज में मैं कर पाई, ठीक है। एफ एज मेरे बहुत तरीके के हो सकते हैं, इसमें हम ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं, इसमें हम टेस्ट ले सकते हैं जिसके अंदर यूनिट वाइज चीज़ें आए, लेकिन ऐसे पूरा समराइज करता है हमारे जितना भी पूरा सिलेबस था उसको। और टर्मिनल है, जजमेंटल होते हैं करेक्टर में, एस ए वन का फिर रिजल्ट भी सुनाया जाता है, भाई आपने के बच्चे ने एस ए वन में इतना किया है। एस ए वन का फाइनल में भी काउंट होता है, तो इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, जजमेंट दे रहे हैं। टर्मिनल है, टर्मिनल का मतलब होता है एंड में होने वाले, तो इन्हें टर्मिनल भी कहा जाता है। और उसके बाद देखो जैसे एफ ए थ्री हुआ, फिर एफ ए फोर हुआ, और फिर आपका क्या होगा एस ए टू, अगेन ये फिर से टर्मिनल पे आ गया, एंड में आ गया, राइट। तो जो एंड में होते हैं इसके अंदर हम जजमेंट देते हैं, ठीक है, इसमें दो तरह के हो गए, ये जो एस ए वन बोले इसको हम इंटरमीडिएट समेटिव इवैल्यूएशन कह सकते हैं और लॉन्ग टर्म समेटिव इवैल्यूएशन हम एस ए टू को कह सकते हैं। और दोनों ही समेटिव इवैल्यूएशन का अपना अपना सिग्निफिकेंस है। ब्लूम और उसके एसोसिएट ने क्या कहा, दोनों इंटरमीडिएट और लॉन्ग टर्म जो हमारे समेटिव इवैल्यूएशन है ज़रूरी है और इनको कम नहीं करा जाना चाहिए कि ये ना हो कि एक ही समेटिव करवाया जाए, दो नहीं कराया जाए। ठीक है, लेकिन अगर इवैल्यूएशन जो है वो टीचिंग और लर्निंग दोनों को देख रहा है तो it must take place at the termination of this process but while they are still fluid and susceptible of modification. मतलब हमारा आप और अंदर फॉर्मेटिव में चीज़ें कर सकते हो लेकिन समेटिव को ऐसा ही रहना चाहिए। ठीक है, तो अब समेटिव के यूजेस हमें पता चल गए क्या है। सर्टिफिकेट देने में हेल्प करता है, सक्सेस प्रिडिक्ट करने में हेल्प करता है, इंस्ट्रक्शन बिगिन होती है, नई इंस्ट्रक्शन बिगिन होती हैं। ठीक है, उसके बाद हम ग्रुप्स में कंपैरिजन भी कर पाते हैं। उसके बाद आते हैं हम अलग टाइप पे जिसमें हमने क्लासीफाई किया है किसमें, प्रोग्नोस्टिक और डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। अब प्रोग्नोस्टिक और डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन क्या होता है आप नाम से भी नहीं बता पा रहे हैं, तो इसीलिए आपको पता होना ज़रूरी है कि कौन सी चीज़ें क्या हैं। प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशन की बात करूं तो उसका मतलब क्या है, जहां पर आ, हम इवैल्यूएशन के ज़रिए क्या एबिलिटीज़ को जांच रहे हैं, पोटेंशियल को जांच रहे हैं। हम एक राइट पर्सन ढूंढ रहे हैं लेकिन एक ही दिन के अंदर। यानी आपने इंटरव्यूज देखे होंगे, जैसे आप टीचिंग की जॉब के लिए जाते हैं, आपका इंटरव्यू होता है और उस इंटरव्यू के टाइम पे आपको एक ही दिन में जज किया जाता है कि आप उनकी कंपनी के लिए, आप उनके स्कूल, आप उनके ऑर्गेनाइजेशन के लिए सूटेबल हो भी या नहीं। उसको हम कहते हैं प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशन, जिसमें बहुत से मतलब एक्सपीरियंस्ड लोग भी मिस्टेक कर सकते हैं, क्योंकि एक ही दिन में जांचना, आप एक ही दिन में कैसे किसी इंसान को पहचान सकते हो। लेकिन इंटरव्यू के टाइम पे यही करना होता है सबको, उन्हें एक ही दिन में ये पता लगाना है कि वो उनकी कंपनी को सही से हैंडल कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, और उनकी वो एक दिन की मिस्टेक उनके लिए पूरे साल के लिए भारी पड़ सकती है, क्योंकि वो पूरे साल वो टीचर अगर उन्होंने हायर किया है तो पूरे साल उनके स्टूडेंट्स को पढ़ाने वाला है वो टीचर। अगर उन्होंने उस इंटरव्यू के टाइम पर मिस्टेक करी तो वो पूरे साल उनके ऊपर भारी पड़ेगी। यानी उन्हें जज करना है एक ही दिन के अंदर, तो प्रिसाइज इवोल्यूशन होना चाहिए। इसमें बहुत से करेक्टर्स, मतलब हम बहुत सी चीज़ों को जज करते हैं। आपने देखा होगा वहाँ पर क्या पूछा जाता है, रैंडम क्वेश्चन पूछे जाते हैं ताकि आपकी मेंटालिटी को जज कर पाए। लेकिन कई बार क्या होता है, इंटरव्यू के टाइम पे कई लोग फेक पर्सनालिटी शो कर देते हैं, जिसकी वजह से एक इंटरव्यूअर अच्छे से जज नहीं कर पाता। एक्चुअली एक बहुत ही एक्सपीरियंस्ड इंटरव्यूअर भी अच्छे से प्योर हंड्रेड परसेंट जजमेंट तो नहीं दे पाएगा। मतलब बहुत से सालों के रिसर्च चाहिए इसके लिए, बहुत एक्सपीरियंस चाहिए प्रोग्नोस्टिक के लिए। अब मैं डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन की बात करूँ तो डायग्नोस्टिक क्या होता है? डायग्नोस करना। आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर आपको डायग्नोस करता है कि आप में क्या बीमारी है। अब बीमारी डायग्नोस हो जाती है, फिर वो उसकी आपको दवा देता है। तो डायग्नोस्टिक अगर मैं स्कूल की बात में करूँ तो हम क्या करते हैं, हम बच्चे की बीमारी को देखते हैं, बच्चे की बीमारी किसमें, लर्निंग में, क्यों लर्न नहीं कर पा रहा, उसके क्या रीजंस हो सकते हैं, ढेरों रीजंस हो सकते हैं, उसका फैमिली इशू हो सकता है, उसको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो रहा ये इशू हो सकता है, उसके टीचर के साथ इशू हो सकता है कि टीचर ढंग से एक्सप्लेन नहीं कर रहा, तो हमारी टीचिंग मेथड में इशू हो सकता है। अब ये सभी इश्यूज को पता लगाना और इन पे वर्क करना इज कॉल्ड डायग्नोस्टिक। डायग्नोस करना मतलब पता लगाना। ये हमारे टीचिंग लर्निंग के टाइम पर ही जैसे हम शुरू करते हैं तभी हम डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन शुरू कर देते हैं ताकि हम अपने टीचिंग मेथड को टाइमली चेंज कर सकें और चेंज कर कर हम अपने बच्चों की लर्निंग को इम्प्रूव कर सकें। इसमें हम डिफरेंट तरीके से इवैल्यूएट कर सकते हैं, डायग्नोस करने के डिफरेंट हमारे पास तरीके हैं। जैसे कि सबसे पहला है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन तो सबसे इम्पॉर्टेंट है और ये दो तरह की हो सकती है। डायरेक्टली आप क्लास में ऑब्जर्व कर रहे हो किसी को देखकर, और नहीं तो आप रिकॉर्ड्स को देखकर ऑब्जर्व कर रहे हो। ऑब्जर्वेशन मतलब होता है यहाँ जहाँ पर आप, जैसे कोई बच्चा अपनी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, आप उसे देख रहे हो, आप उसकी एक्टिविटीज को देखकर आप पता लगा सकते हो इस बच्चे का इस फील्ड में इंटरेस्ट है, राइट। तो आप ऑब्जर्व कर रहे हो। ऑब्जर्व के लिए एक्सपीरियंस टीचर के होने की ज़रूरत है, क्योंकि एक अनएक्सपीरियंस टीचर ऑब्जर्व नहीं कर पाएगा कि बच्चे के अंदर क्या कमी है या बच्चा लर्निंग को अच्छे से क्यों नहीं कर पा रहा है। उसके बाद बात करते हैं क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड की। क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड क्या है? एक रिकॉर्ड जितनी भी वेरियस एक्टिविटीज एक बच्चा परफॉर्म करता है मंथली, एनुअली, और हमने इसमें चाइल्ड के सभी एस्पेक्ट को ध्यान में देना है, फिजिकल, सोशल, आपके इमोशनल, सभी को। तो यहाँ पर हम वो जो रिकॉर्ड रखेंगे that is called the cumulative record. यहाँ उस रिकॉर्ड को देख के बच्चा खुद को भी एनालाइज कर सकता है।
फिर मैं बात करती हूँ एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स की। क्यूमुलेटिव में हमारे सारे रिकॉर्ड्स आ गए, लेकिन एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स में हम क्या करते हैं, कोई सिचुएशन, कोई पूरी बहुत बड़ी, मतलब एक बच्चे ने लड़ाई कर दी पूरे क्लास के बच्चों के साथ, अब आप उसी पूरी सिचुएशन को थोड़ी एक्सप्लेन करोगे। आपने देखा होगा टीचर नोट डाल देती है डायरी में, that is called anecdotal record, जहाँ पर हम अब पूरी सिचुएशन को एक लाइन या दो लाइन में एक्सप्लेन करें, एक या दो लाइन में हम अपने पास रिकॉर्ड की तरह रखें, डेट डालें और उसका रिकॉर्ड रखें। यहाँ पर हमने पूरी सिचुएशन पूरी सिचुएशन नहीं लिखनी है, यहाँ पर हमें क्या करना है, सिर्फ एक या दो लाइन में अपने चीज़ों को बताना है। इसमें हम क्या कर सकते हैं, अपनी लर्निंग को जान सकते हैं, लर्निंग को इम्प्रूव कर सकते हैं डायग्नोस्टिक की हेल्प से। हम फीडबैक ले सकते हैं स्टूडेंट से, टीचर से, जिसकी हेल्प से हम लर्निंग को इम्प्रूव करवा पाएंगे। सो, ये हमारे तीन तरह के रिकॉर्ड थे, ऑब्जर्वेशन, क्यूमुलेटिव एंड एनेक्डोटल, जिसको हम डायग्नोस करने में यूज करते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे नॉर्म रेफरेंस टेस्ट और क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट। देखो नॉर्म रेफरेंस और क्राइटेरियन रेफरेंस में norm reference test and criterion reference test, इसमें जो बेसिक डिफरेंस होता है वो क्या होता है, अगर मैं नॉर्म रेफरेंस टेस्ट की बात करूं तो यहाँ पे नॉर्म्स है, रूल्स है। नॉर्म्स का मतलब क्या होता है, रूल्स। और क्राइटेरिया, क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट मतलब आपको एक क्राइटेरिया ही कंप्लीट करना है। मतलब पासिंग के लिए आपने देखा होगा क्राइटेरिया दिया जाता है, है ना, कि आपने वो क्राइटेरिया कंप्लीट कर दिया तो आप उसमें पास हो गए। लेकिन नॉर्म रेफरेंस टेस्ट में रैंकिंग होती है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। जैसे आप स्कूल में करते हो, स्कूल में रैंकिंग निकल के आती है ना, तो पेरेंट्स भी कहते हैं भाई तू फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं आया, क्या लाया तू, कुछ भी नहीं है। वहाँ पे कोई पेरेंट ये नहीं देखता कि बच्चा पास है या नहीं, कि थर्टी थ्री परसेंट पे पास होता है कि थर्टी फोर आ गए तो पेरेंट्स खुश हैं। नो, they want कि उनका child first second third rank ले आए। तो वो क्या है हमारे norm reference test. Criteria reference test क्या होता है, जैसे आपके कोई गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम्स होते हैं, उसमें आपको एक क्राइटेरिया क्रॉस करना होता है कि मिनिमम इतने नंबर आपको लाने हैं, आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन नॉर्म रेफरेंस टेस्ट में आपकी रैंकिंग ज़रूरी होती है। तो क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट हमारा क्या है, इस टेस्ट से हम एकेडमिक सिलेबस पूरे को मेजर कर सकते हैं, यानी जो हमारे साल के एंड में होता है वो हमारा क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट होता है, पूरे एकेडमिक को हम मेजर कर पा रहे हैं। लेकिन इसके अंदर नॉर्म्स होते हैं, यानी रैंकिंग दी जा रही है, तो ये एक तरह से कंपटीशन बेस्ड है और यहाँ पे हमारी लर्निंग भी हो रही है, राइट। क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट की मैं बात करूं तो उसके अंदर हम क्या मेजर कर रहे हैं, एजुकेशनल एबिलिटी मेजर कर रहे हैं स्टूडेंट की, एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया को रख के, भाई इतना क्रॉस करना है आपको तो हम समझेंगे कि आपके अंदर नॉलेज है, वरना हम आपके नॉलेज को कुछ भी नहीं मानेंगे।
राइट जैसे सीटेट का पेपर है, आपको नब्बे नंबर लाने ही लाने हैं, वहाँ पर अगर आप नब्बे ले आए तो आप समझदार हैं, नब्बे से आपके एक नंबर भी कमाते हैं तो आपको ढेले की भी नॉलेज नहीं है। ये हमारा क्या हो गया? क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट ये हमारा बेसिक डिफरेंस होता है क्राइटेरियन और नॉर्म रेफरेंस टेस्ट के बीच में। उसके बाद लास्ट हमारा बचता है क्या? क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव आपको नाम से ही समझ आ रहा है क्वांटिटी क्वांटिटी होती है जब हम किसी चीज की जैसे मात्रा मेजर करते हैं, वो होता है क्वांटिटी तो क्वांटिटेटिव मतलब जहाँ पे हम मात्रा यानी नंबर्स दे रहे हैं, और क्वालिटेटिव क्या हो रहा है? क्वालिटेटिव मतलब अब देखो आपने देखा होगा कि आजकल जो हमारे स्कूल्स हैं वो सिर्फ नंबर्स पे बेस्ड नहीं है, वो क्वालिटी पे बेस्ड है। मतलब वो आपके ओवरऑल परफॉर्मेंस को भी देखते हैं कि आपने पार्टिसिपेट कितना किया डिफरेंट एक्टिविटीज़ में, तो वहाँ पर वो आपकी क्वालिटी देख रहे हैं, आपके मार्क्स नहीं देख रहे। तो that is called qualitative and quantitative. Quantitative तो हम अलग अलग तरीके से कर सकते हैं, ओरल में ले सकते हैं, रिटन में ले सकते हैं, परफॉर्मेंस टेस्ट हो सकते हैं, लेकिन क्वालिटेटिव के लिए ज़्यादातर सब्जेक्टिव है ये। तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, मोस्टली ऑब्जर्व करते हैं। इसमें हम अपने रिकॉर्ड्स को यूज़ करते हैं। वो हमारे कौन से रिकॉर्ड्स हो गए, क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड्स हो गए जिनको अभी हमने डिस्कस किया था, एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स हो गए, चेकलिस्ट हो गई। चेकलिस्ट में क्या करते हैं, हमारे पास चीज़ें हम टिक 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 कर रहे हैं। जैसे हमारे पास डिफरेंट एक्टिविटीज़ है, हमारे पास है कि बच्चा भाई क्लास में आके आगे सबके आगे आके बोलता है कि नहीं बोलता, टिक मार्क। अब बच्चा सबसे लड़ता है कि नहीं लड़ता, या सबके साथ प्यार से बात करता है कि नहीं करता, टिक मार्क। तो वो हमारी एक कोई आ गई चेकलिस्ट हो गई। वो भी एक तरीका है मेजर करने का, लेकिन यहाँ पे क्या मेजर हो रही है, क्वालिटी मेजर हो रही है कि उसके अंदर क्या क्वालिटीज हैं, और यहाँ पर हम क्वांटिटी मेजर कर रहे थे उसके मार्क्स के थ्रू। तो ये था हमारा बेसिक असेसमेंट और इवैल्यूएशन के बारे में। अगले वीडियो में हम टॉपिक डिस्कस करेंगे असेसमेंट ऑफ लर्निंग का। So stay connected with us, don't forget to like, share and subscribe and press the bell icon to get instant notifications of all our videos. Thank you.